देवी देवताओं को नारियल चढ़ाते समय न करें ये गलतिया, इन बातों का रखे ध्यान. और घर में नारियल रखने से मिलते हैं, कई चमतकारी लाभ खुल जाते हैं, तरक्की के रास्ते तो पहले जान लेते हैं कि नारियल चढ़ाते. समय क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए और उसके बाद में जानेंगे कि नारियल घर में रखने से क्या फाइदा होता है नारियल तो हम सब मंदिर में जाकर चड़ाते ही हैं लेकिन हम बहुत सारी ऐसी गलतियां कर देते हैं हमारे को पता नहीं होता है तो आज इस वीडियो हमें हम यही जानेंगे कि नारियल किस तरीके से भगवान को अर्पित करना चाहिए और नारियल घर में रखने से क्या-क्या फाइदे होते हैं हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी मुश्किले आती है अगर आप सही तरीके से नारियल अपने घर में रखोगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से आपके व्यापार में व्रिद्धी होगी और परिवार में सुख शान्ती बनी रहेगी और पैसों की कमी भी नहीं होगी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जैमा लक्षमी जरूर लिखना हिंदू धर्म में नारियल का विशेश महत्व माना गया है धार्मिक अनुष्ठानों जैसे हवन पूजापाथ आदी में नारियल का विशेश रूप से इस्तमाल किया जाता है नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है क्योंकि इसमे मा लक्षमी का वास माना गया है इसके साथ ही नारियल में तृदेव यानी भगवान ब्रहमा विश्णू और महेश का भी वास माना गया है धर्म में प्रत्येक देवी देवता की आराधना करने के अलग-अलग तरीका बताया गया है इसी तरह देवी देवता की पूजा के दौरान सही नारियल का चुनाव भी जरूरी है तभी आपको पूजा का पूर्ण फल प्राप्थ हो सकता है ऐसे में आये जानते हैं कि कौन सा नारियल किस देवी देवता पर चढ़ाना शुब होता है विष्णु जी को न चढ़ाएं ऐसा नारियल भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को हमेशा साबुत नारियल चढ़ाना चाहिए उन्हें कभी भी फोड कर नारियल न चढ़ाएं नारियल के साथ फल और फूल चढ़ाना भी लाभकारी होता है इसके साथ ही आप भगवान को गीला खोल वाला नारियल भी चढ़ा सकते हैं शिवाले में भी साबुत नारियल ही चढ़ाना चाहिए क्योंकि इन सभी स्थानों पर नारियल को प्रसाद के रूप में चढ़ाया जाता है किन्हे चढ़ाएं जटावाले नारियल तामसिक देवी देवताओ जैसे मा काली काल भैरव जी को जटावाला नारियल अर्पित करना शुभ माना गया है इसके साथ ही यह नारियल हनुमान जी को भी चढ़ाया जा सकता है ऐसा करने से साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं किन्हे चढ़ाएं फोड़ा हुआ नारियल हनुमान जी काल भैरव और माता राने के मंदिर में नारियल चढ़ाते समय इस बात का ध्यान रखें की हमेशा नारियल को फोड़ कर चढ़ाएं इन बातों का रखें ध्यान किसी विशेश उद्देश से की गई पूजा के बाद भी नारियल फोड़ कर भगवान के आगे चढ़ाया जाता है लेकिन वही मननत पुरी होने के बाद भगवान को साबुत नारियल चढ़ाना ज्यादा शुब माना जाता है घर में नारियल रखने से मिलते हैं कई चमतकारी लाब खुल जाते हैं तरक्की के रास्ते माना गया है कि घर में नारियल रखने से व्यक्ति को कई तरह के लाब मिल सकते हैं आईए जानते हैं घर में नारियल रखने से व्यक्ति को क्या लाब मिल सकते हैं साथ ही जानते हैं इससे जुड़े कुछ उपाए घर में नारियल रखने के लाब माना जाता है कि जिस घर में पूजा स्थल पर लगू नारियल या श्रीफल रखा जाता है, उस घर में धन की देवी मा लक्षमी का वास बना रहता है, जिससे घर में बरकत और खुशाली आती है मिलेगा व्यापार में लाब, गुरुवार के दिन एक नारियल लेकर उसे एक पीले वस्त्र में रखें और एक जनेव में इसे लपेट दें इसके बाद इस नारियल को पीली मिठाई के साथ किसी विश्नु मंदिर में अर्पित कर दें इस उपाय को करने से व्यक्ति के लिए व्यापार में लाब के योग बनने लगते हैं दूर होती है पैसों की समस्या घर में पूजा के नारियल को रखने से व्यक्ति की आर्थिक समस्याएं दूर हो सकती है साथ ही घर परिवार में सुक्सम्रिधी बनी रहती है साथ ही यह भी माना गया है कि घर के आंगन में नारियल का पेड लगाने से आर्थिक स्थिती मजबूत होती है बुरी नजर से बचाव के उपाई अगर आपके घर में किसी बच्चे को बुरी नजर लग गई है तो ऐसे में उसके सिर से पैर तक ग्यारह बार नारियल उतारें इसके बाद इस नारियल को किसी सुनसान, स्थान या फिर बहते पानी में विसर्जित कर दें ऐसा करने से बुरी नजर का प्रभाव समाप्थ हो जाता है दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना जय श्री कृष्णा राधे राधे ओम नमह शिवाए